Hello everyone, I hope आप लोगों का सीपेट एग्जाम की तैयारी जोरदार से चल रहा है। सीपेट ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए सुनने को मिल रहा है यही कोई अगस्त के महीना में आने वाला है। तो आज हम जो पेपर लिए हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वो O S S C का अभी हाल ही में एग्जाम हुआ था O S S C lab assistant के लिए, उसका हमने बॉटनी का पेपर लिया है। उसमें लगभग सौ एम सी क्यू के क्वेश्चन आए थे, मतलब हंड्रेड एम सी क्यू आए थे और हंड्रेड मार्क्स के लिए आए थे। तो ये पेपर जो एनालिसिस करने जा रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसमें आप देखने देखने को मिलेगा आपको कुछ ज़्यादा ही ईजी क्वेश्चन और कुछ बहुत ही हार्ड क्वेश्चन। तो हम उसको पूरा डिटेल आज एनालिसिस करेंगे। उससे पहले मैं बता दूँ थोड़ा सा, हम सीपेट और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट का वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो हमारे चैनल प्लेलिस्ट में है, उसे जाके आप चेक कर सकते हैं। और उसके पहले थोड़ा सा एक छोटा सा रिक्वेस्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने की। चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए, let's begin. तो ये देखिए कुछ क्वेश्चन हम शुरू कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है what is the major pigments found in Volvox. देखिए इसी तरह का क्वेश्चन आने वाला है, लेकिन आने वाले टाइम में आप लोगों को थोड़ा थोड़ा आगे जाते जाते आप लोगों को मालूम चलेगा क्वेश्चन लेवल और या फिर डिफिकल्टी लेवल कैसा है। तो देखिए what is the major pigments found in Volvox पूछ रहा है, वॉल्वॉक्स में मेजर पिगमेंट कौन सा है। तो हमें मालूम है वॉल्वॉक्स क्लोरोफाइसी के अंडर में आता है, और क्लोरोफाइसी में हमें क्लोरोफाइसी में हमें कौन सा दो पिगमेंट ज़्यादा देखने को मिलता है, क्लोरोफिल ए और chlorophyll B. So right answer is chlorophyll A and chlorophyll B. उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, how many microspore produced by a single microsporangium in Marsilea. Marsilea के एक सिंगल माइक्रोस्पोरेंजियम में कितने माइक्रोस्पोर प्रोड्यूस होते हैं? चार से आठ, दो से चार, बत्तीस से चौसठ, थर्टी टू से सिक्सटी फोर, एट से sixteen. So right answer is thirty two to sixty four. तो हमने थोड़ा सा आज यूनिक किया है कुछ पी पी टी में कुछ डिजाइन करके। चलिए I hope आप लोगों को ये इंटरेस्टिंग लगे। चलिए next question, unit membrane concept was proposed by J David Robertson in nineteen fifty nine. According to this concept, unit membrane is made up of how many layer? Unit membrane is made up of how many layer? One, three, two, four. So right answer is three. हमें मालूम है कि वो चाहे रॉबर्टसन का यूनिट मेम्ब्रेन मॉडल हो या फिर सैंडविच मॉडल हमारा हो या फिर हमारा सिंगल एंड निकोलसन का फ्लूइड मोजाइक मॉडल हो, तो ये तीनों के तीनों मॉडल में हमें तीन लेयर ही देखने को मिलता है। यानी कि सेंटर मतलब बीच वाला जो मिडिल वाला है फॉस्फोलिपिड बाई लेयर, और ऊपर में एक प्रोटीन, नीचे एक प्रोटीन लेयर। तो मैं थोड़ा सा ड्रॉ कर लूँ, मतलब मतलब ये रहा मान लीजिए प्रोटीन का लेयर आउटर एंड इनर, और इसके बीच में होगा हमारा फॉस्फोलिपिड बाई लेयर। ये रहा phospholipid bilayer. So total तीन लेयर से बने रहते हैं। उसके बाद चलते हैं next question, name the name Southern blotting after the name of Edwin Southern is a technique used to detect which component? Lipid, protein, R N A, D N A. So इनमें से कौन सा टेक्निक मतलब कौन सा कंपोनेंट को सदर्न ब्लॉटिंग में यूज किया जाता है? So right answer is D N A. So D N A को हम सदर्न ब्लॉटिंग के लिए यूज करते हैं, और उसके बाद आर एन ए हमारा यूज होता है नॉर्दर्न ब्लॉटिंग के लिए, और वेस्टर्न ब्लॉटिंग के लिए हमारा प्रोटीन को यूज किया जाता है। मैं थोड़ा सा एडवांस बता दे रहा हूँ। उसके बाद चलते हैं next, Next question में पूछा है what is the current full form of acronym I C N with regard to plant nomenclature. Plant nomenclature के हिसाब से आई सी एन का अभी फिलहाल में कौन सा वाला फुल फॉर्म है? International Code of National Park, International Code of Natural Selection, International Conservation Network, International Code of Nomenclature of Algae, Fungi and Plants. So right answer is option D, International Code of Nomenclature of Algae, Fungi and Plants. इसके अलावा आई सी बी एन का फुल फॉर्म क्या होता है? International Code of Botanical Nomenclature, I C B N. चलते हैं next question, which among who among the following coined the term smog? Smog term किसने कॉइंड किया था? Doctor Henry Antoine des Bois, Arthur Tansley, Eugene Odum, Raymond Lindman. So right answer is option A, Henry Anthony Vaux. उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है the enzyme nitrogenase is highly sensitive to the molecular oxygen. To protect these enzymes the nodule contains an oxygen scavenger called. So पूछ रहा है कि जो नाइट्रोजनेज एंजाइम है उसको <clears throat> वो बहुत ही सेंसिटिव होता है मोलिकुलर ऑक्सीजन आने से, तो जिसके वजह से वो काम नहीं कर पाता। तो उसी एंजाइम को प्रोटेक्ट कर, करने के लिए नोड्यूल में एक ऑक्सीजन स्कैवेंजर यानी कि ऑक्सीजन को हटाने के लिए एक चीज होता है या फिर एक कंपोनेंट होता है, उसका नाम क्या है? Nitrate, nitrogen, leg haemoglobin, urea. इसका राइट आंसर है लेग हीमोग्लोबिन। तो मैं थोड़ा सा बता दूं, लेग हीमोग्लोबिन का एक्चुअली में अभी जो रिसर्च करके पाया गया कि लेग हीमोग्लोबिन कोई ऑक्सीजन को स्कैवेंजर की तरह काम नहीं करता, ऑक्सीजन को स्टोर करके रखता है ताकि ऑक्सीजन अवेलेबल ना हो सके नाइट्रोजनेज के लिए और नाइट्रोजनेज अच्छे से काम में कर सके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Synecology is defined as the study of the groups और the communities of organism, their compositions and their relationships with each other and their environment. It has been further classified into three types which includes all the all of the following except. ये सीन इकोलॉजी के अंडर में कौन सा कौन सा चीज आ रहा है उसी के बारे में बोल रहा है। सीन यानी कि एक ग्रुप होता है, जानते हैं हम लोग, ग्रुप ऑफ इकोलॉजी के स्टडीज को हम सीन इकोलॉजी कहते हैं। कम्युनिटी इकोलॉजी ये ग्रुप बन गया तो ये तो आ जाएगा उसके अंडर में। इकोसिस्टम, इकोसिस्टम में तो बहुत सारा आ गया, ये भी आ गया। पॉपुलेशन, पॉपुलेशन में भी बहुत सारा आ गया, लेकिन हैबिटेट, हैबिटेट सिर्फ एक स्पीसीज का होता है, तो हैबिटेट इकोलॉजी इसका आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पूछा है a cup like region of cells lying between the root cap and active meristematic region of region at centre is. तो पूछ रहा है कि रूट कैप के रूट कैप के रीजन में और एक्टिव मेरिस्टेमेटिक दोनों के बीच में एक कप लाइक, कप लाइक यानी सेमी लूनर रीजन होता है। इस तरह का सेमी लूनर रीजन को हम क्या कहते हैं, ये रहा रूट, ये रहा कप, ये रहा रूट कैप, तो उसके जो बीच में ये रहा मेरिस्टेमेटिक रीजन और ये रहा रूट कैप, उसके बीच में हमारा एक कप लाइक रीजन इस तरह का कुछ होता है, तो उस रीजन को हम क्या कहते हैं? Protoderm, ground meristem centre, calyptrogen और क्विसेंट सेंटर। सो इसको हमने बहुत अच्छे से जानते हैं। ये active not inactive non dividing cells होते हैं जिनको हम क्विसेंट सेंटर करते कहते हैं, जो कि बहुत ही लो डी एन ए कंटेंट में रहते हैं। जब जरूरत पड़ने पर इनके पास डिवीजन कैपेसिटी आ जाता है, उनको क्विसेंट सेंटर कहते हैं। इनएक्टिव सेल्स होते हैं इनके पास। उसके बाद चलते हैं next question, the most common solidifying agent used in micro organism.
So right answer is quiescent center. उसके बाद next question, the most common solidifying agent used in micro propagation is sodium hypochlorite, agar, ethanol, auxin. So इसका राइट आंसर है अगर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पूछा है Nikolai Ivanov Ivanovich Vavilov, Nikolai Vavilov कह सकते हैं इनको, Russian scientist studied the distribution of crop plants throughout the world and suggested how many regions of the world as the centre of origin of the crop plant. वो काफ़ी बहुत ही इजी वाला क्वेश्चन है कि निकोलाई वाविलोव ने कितने सेंटर ऑफ ओरिजिन दिए थे, सिक्स, सेवन, एट और नाइन। सो इसका आंसर है एट। चलते हैं next question, who discovered the technique of genetic fingerprinting. ये भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन भी है। जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग किसने डिस्कवर किया था? Alec Jeffrey, Gregor Mendel, Hargobind Khorana, James Watson. So right answer है अलेक जेफरी। सो इंडियन जो थे जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग के लिए वो थे लालजी सिंह, ये याद रखिएगा। इंडिया के लिए लालजी सिंह जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग पहले किए थे और वर्ल्ड के लिए genetic fingerprinting Alec Jeffrey, sir Alec Jeffrey थे। उसके बाद चलते हैं next question, the amount of biomass or organic matter produced per unit area over a time period by plants during photosynthesis is defined as। जो अमाउंट ऑफ बायोमास प्रोड्यूस होता है एक पर्टिकुलर एरिया में over a period of time photosynthesis के दौरान, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? uh, तो decomposition, fragmentation, primary production, stratification. इसका तो डायरेक्ट आंसर है प्राइमरी प्रोडक्शन, यानी कि कितना बायोमास प्रोड्यूस हो रहा है प्लांट के द्वारा। बाकी फ्रैगमेंटेशन तो हमारा टूटने का प्रोसेस होता है, डिकम्पोजिशन हमारा डेथ एंड डिके होने के बाद होता है, स्ट्रैटिफिकेशन यानी वर्टिकल स्ट्रैटिफिकेशन से लेयर बाय लेयर बनते हैं हमारे फॉरेस्ट वगैरह में, हमें इजीली देखने को मिलते हैं। सो इसका आंसर है प्राइमरी प्रोडक्शन। चलते हैं next question, synzoospore is a asexual mode of reproduction in Vaucheria, it contains how many flagella. So Vaucheria में जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होने के लिए जो सिनजूस्पोर प्रोड्यूस होता है उसका फ्लैजेला फ्लैजेला नंबर पूछा है। मल्टीफ्लैजेलेट होता है, बाइफ्लैजेलेट होता है, यूनिफ्लैजेलेट या फिर ट्राइफ्लैजेलेट होता है। सो, देखिए ये रहा मान लीजिए वो भावकेरिया का सिन सिनजूस्पोर, सिनोजूस्पोर भी कहा जाता है इसको, सिनोजूस्पोर भी कहा जाता है। ये एक एक न्यूक्लियस पेरीफेरी में क्या करते हैं, अरेंज हो जाते हैं इस तरह से, एक एक न्यूक्लियस अरेंज हो जाता है पेरीफेरी में और उनमें दो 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 फ्लैजेला निकल आते हैं इस तरह से, इस तरह से दो दो फ्लैजेला निकलते हैं इस तरह से। सो न्यूक्लियस का दो दो फ्लैजेला, लेकिन पूरा जो कंपाउंड जूस पर बना या फिर सिनो जूस पर बना उसको हम देखने से मालूम चला ये मल्टीफ्लैजेलेट होगा। So right answer is multiflagellate. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पूछा है a mat used during summer for cooling air prepared from which part of Vetiveria zizanioides. So इसका पूछ रहा है कि जो समर में कूलिंग एयर जो कूलर वगैरह में यूज होता है, खसखस हम बोलते हैं उसको, तो उसमें वो जो आता है वो किस पार्ट से आता है, वो खसखस किस पार्ट से बनता है वेटिवेरिया, यानी कि खसखस किस पार्ट से बनता है, फ्लावर से, रूट से, स्टेम से, लीफ से। इसका आंसर है रूट से बनाया जाता है। उसके बाद चलते हैं the angiosperm phylogenic group और A P G refers to an informal international group of which discipline. A P G किसको रेफर करता है? Systematic botanist, geologist, entomologist, seismologist. और right answer is systematic botanist को एपीजी करंट जो अभी हमारा क्लासिफिकेशन का चल रहा है उसे हम एंजियोस्पर्मिक फाइलोजेनिक ग्रुप कहते हैं, एपीजी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
Read the following statement and choose the correct option. Correct option को चूज करना है। यहाँ पे पूछा है phylogenetic system of classification was given by Engler and Prantl, ये राइट आंसर है, मतलब राइट है। Natural system of classification was given by Bentham and, ये भी राइट है। तो इसमें से ऑप्शन कौन सा होगा देख लेते हैं। Both one and two are true, so right answer is B, one and two are true. So right answer is B. Yes. Mature basidiocarp is fruiting body of Agaricus. It is differentiated into which of the following part? जो बेसिडियोकार्प होता है फ्रूटिंग बॉडी ऑफ Agaricus, हम जो खाते हैं उसमें हम एक अम्ब्रेला शेप का स्ट्रक्चर देखते हैं। मान लीजिए ये रहा ये, और उसका एक स्टॉक जैसा स्ट्रक्चर होता है, तो वो दोनों को नाम क्या है? स्टाइप एंड कोन नहीं, गेमी एंड स्ट्रोबिल ये भी नहीं, राइजोमॉर्फ एंड गेमी ये भी नहीं, पिलियस एंड स्टाइप ये होता है पिलियस और इसे कहते हैं स्टाइप। याद रखिएगा, स्टाइप यानी कि स्टॉक, पिलियस यानी कि ये जो अम्ब्रेला वाला शेप है, इसको हम मशरूम में इजीली देखने को पाते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे स्ट्रक्चर है, जैसे कि भेलामेन हो गया, भेलामेन हो गया, भेलम हो गया। उसके बाद हमारा भेलम के जगह और एक एनुलस होता है, जो कि भेलम टूट जाने के बाद एक रिंग फॉर्मेशन करता है, उसके उसको हम कहते हैं एनुलस। भेलम क्या होता है? बहुत ही थिन आउटर कवरिंग होता है ये मशरूम के चारों तरफ, उसको हम भेलम कहते हैं। जब मशरूम ये बड़ा होते होते जाता है, ये भेलम टूट जाता है और यहाँ पे एक रिंग जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है जिसको एनुलस कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सो इसका राइट आंसर है पिलियस एंड स्टाइप। चलते हैं next question. Who received the Nobel Prize for their discoveries concerning genetic control of enzymes and virus synthesis? So ये पूछ रहा है कि, कि इनमें से कौन सा scientist genetic control of enzyme and virus synthesis के लिए हमारे नोबेल प्राइज जीते थे, जिनको मिला था। Alfred Hershey and Martha Chase, Max Knoll and Ernest Ruska, James Watson, Francis Crick या Francois Jacob and Jacob Jacques Monod Monod. So right answer is option D, Jacob and Monod. Purines and pyrimidines belongs to which category? Purine और पिरिमिडिन हम जानते हैं बेस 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 बोला जाता है, तो बॉस बेस एंड एसिड तो नहीं होंगे, base only. So right answer is B. Nitrogenous base nitrogenous base कहा जाता है, तो इसलिए बेस होंगे ये। उसके बाद चलते हैं next question. Prokaryotes are made up of, prokaryotes किससे बने हैं? Sixty S ribosome, eighty S ribosome, seventy S ribosome, forty S ribosome. So right answer is seventy S ribosome. Prokaryotes में सेवेंटी एस मिलता है, यूकैरियोट्स में एटी एस मिलता है, और दोनों का अगर हम फ्रैक्शन करेंगे सेवेंटी एस बनता है fifty S plus thirty S और एटी एस बनता है सिक्सटी एस और फोर्टी एस से। सो मैं इसका थोड़ा सा बता दूं, सेवेंटी एस बनता है fifty S plus thirty S से बनता है। एस लिखना जरूरी है, एस यानी कि स्वेडबर्ग यूनिट या फिर सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The capacity of water to move uh, is defined by its P, uh, water potential, which is denoted by psi. Comes from which alphabet? Psi का टर्म कहाँ से आया? संस्कृत, रोमन, ग्रीक या लैटिन? इसका राइट आंसर है ग्रीक। ग्रीक वर्ड है वो साई, और उसका सिंबल है कुछ इस तरह का, त्रिशूल कह सकते हैं, त्रिशूल जैसा याद रख सकते हैं इसको। चलते हैं नेक्स्ट।
Mutual attraction between water molecule is, water molecule के बीच में, वाटर वाटर के बीच में जो अट्रैक्शन होता है उसको क्या कहते हैं? Cohesion, surface tension, adhesion, root pressure. ये तो बहुत ही इजी सा आंसर है, इसका आंसर है कोहेशन, क्योंकि देखिए कोहेशन यानी कि सेम सेम को को यानी सेम सेम मॉलिक्यूल के बीच में जो अट्रैक्शन होगा उसको कोहेशन कहा जाता है, और डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल के बीच में जो अट्रैक्शन होगा उसको एडहेशन कहते हैं। तो I hope आप लोगों को क्लियर होगा। एडहेशन भी होता है हमारा ट्रांसपीरेशन में, कोहेशन में, इसीलिए कोहेशन एडहेशन थ्योरी एक है हमारा ट्रांसपीरेशन पूल में, उसको आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। In Anthoceros mature sporogonium can be differentiated into three parts which uh, includes all the following except। Anthoceros में मैच्योर स्पोरोगोनियम में तीन पार्ट में इंक्लूड uh, होते, मतलब इंक्लूड होते हैं सिवाय किसके? ब्रिसिल तो कैप्सूल का दूसरा नाम है ब्रिसिल। फो फो तो कुछ नहीं होता क्योंकि फो तो फो तो ये हो गया एनिमी, शत्रु का दूसरा नाम फो इंग्लिश में बोला जाता है। सीटा कैप्सूल में स्पोरोगोनियम में सीटा एब्सेंट होता है या फिर एक मेरिस्टेमेटिक रीजन में होता है, और कैप्सूल तो हमारा ब्रिसिल हो गया। तो राइट आंसर मुझे लग रहा है फो होगा, लेकिन ये थोड़ा सा आ, इसका फो फो ही होगा, फूट तो नहीं होगा, ये फो लिखा है तो फो देखते हैं। ब्रिसिल होता है कैप्सूल का दूसरा नाम, तो इसका आंसर है फो, फो होगा इसका आ, जो एक्सेप्ट बोला है ना, फो को छोड़ के बाकी तीनों तो प्रेजेंट है। चलते हैं next question. Uh, the Bhopal gas tragedy in, in is a case of air pollution in which M I C methyl isocyanate gas released from. So methyl gas isocyanate जो गैस था वो भोपाल गैस ट्रेजेडी में तो मेन पॉल्यूटेंट था जो कि मतलब रिलीज हुआ था और काफ़ी थाउजेंड्स लोगों को किल कर दिया था। वो किस फैक्ट्री से रिलीज हुआ था और प्लांट से रिलीज हुआ था? Gas manu glass manufacturing plant, paint manufacturing plant, plastic manufacturing plant, pesticide manufacturing. So right answer is pesticide manufacturing plant. चलते हैं next question. In biology the process in which process in cells by which an enzyme makes a copy of D N A from R N A. D N A से आर एन ए बनना को क्या कहते हैं? सेल uh, में makes a copy of D N A, R N A से बनने को, मतलब उल्टा प्रोसेस हो रहा है, डी एन ए से आर एन ए नहीं बना, आर एन ए से डी एन ए बन रहा है, तो उसे कहते हैं हम reverse transcription. Transversion, replication, transformation तो नहीं होगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। चलता है नेक्स्ट क्वेश्चन। पूछा the nuclear division in corresponding to the separation of daughter chromosome is known as. Daughter chromosome का सेपरेशन या फिर न्यूक्लियर डिवीजन को क्या कहते हैं? Karyokinesis, karyokinesis, cytokinesis, quiescent stage, synthesis. इसका तो डायरेक्ट आंसर है कैरियोकाइनेसिस कहा जाता है उसको। तो नेक्स्ट आंसर देखना कैरियोकाइनेसिस। चलते हैं next question. Decomposition of organic nitrogen of dead plants and animals into ammonia is called. Ammonia बनना किससे बनना? डेड प्लांट हो या फिर एनिमल हो, उनके नाइट्रोजन नाइट्रोजन कंपाउंड से अगर हम अमोनिया बना बना रहे हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? नाइट्रिफिकेशन, डीनाइट्रिफिकेशन, क्रिटिकल कंसंट्रेशन या फिर ammonification. So right answer is ammonification, यानी कि अमोनिफिकेशन यानी अमोनिया बनना, नाइट्रिफिकेशन यानी हमारा नाइट्रिफिकेशन में नाइट्रेट बनना, याद रखिएगा नाइट्रिफिकेशन यानी नाइट्रेट बनना, अमोनिफिकेशन यानी अमोनिया बनना, डीनाइट्रिफिकेशन यानी मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन बनना। चलते हैं next question. Which of the following option is incorrect?
इनमें से कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है regarding major objective of plant breeding? Plant breeding के लिए कौन सा ऑप्शन ये इनकरेक्ट है? To decrease the crop yield, ये ही गलत लग रहा है। डिक्रीज, हम प्लांट ब्रीडिंग क्यों करते हैं? क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो क्रॉप यील्ड में, तो पहले से ही हमें मालूम चल गया यही ऑप्शन गलत है। बाकी देख लेते हैं, to develop plants that can tolerate extreme environmental state, ये तो सही बात है, इसीलिए प्लांट ब्रीडिंग करते हैं। To develop a disease resistant crop, ये भी सही बात है, डिजीज से बचाने के लिए प्लांट्स को हम रेजिस्टेंट बनाते हैं। To raise plants with desired character, ये भी सही बात है, हमें थोड़ा सा प्रोडक्टिविटी और कैरेक्टर सुटेबल ट्रेट चाहिए होते हैं, डिजायर्ड कैरेक्टर्स चाहिए होते हैं प्लांट में, इसीलिए प्लांट ब्रीडिंग करते हैं। So right answer is option A, ये इंक्लूड नहीं है प्लांट ब्रीडिंग में। चलते हैं नेक्स्ट, एक gaseous simple gaseous plant growth regulator is ethylene, I A cytokinin, G A. तो इसका राइट आंसर है एथिलीन। आई ए है indole acetic acid, auxin, cytokinin हो गया एक अलग सा हार्मोन, जिबरेलिक एसिड ये भी एक अलग सा हार्मोन हो गया। So right answer is ethylene. चलते हैं next question. Auxin was isolated from tips of coleoptiles of oat seedlings by. Auxin को पहले आइसोलेट किए थे हमारे हाँ, कौन साइट कौन से साइंटिस्ट? ओट के सीडलिंग, ओट यानी अभेना अभेना सटाइवा, उनके कोलियोप्टाइल से किस साइंटिस्ट ने आइसोलेट किया था? F W Went, E Kurosawa, F Skoog, Gregor Mendel. So right answer is F W Went. F W Went ने इसको डिस्कवर किया था, आइसोलेट किया था। Burning fossil fuels like coal and wood are add large amount of which gases in atmosphere. Atmosphere में अगर हम फॉसिल फ्यूल को जलाते हैं और या फिर लकड़ी वगैरह या फिर कोल को जलाते हैं तो हम क्या कौन से गैस को लार्ज अमाउंट में पाए मतलब मिलते हैं हमें? Hydrogen, oxygen, carbon dioxide, nitrogen. So right answer is carbon dioxide. हमें मालूम है जो जब भी हमारा फॉसिल फ्यूल बर्न होगा तभी हमारा तब तब हमारा कार्बन डाइऑक्साइड ही रिलीज होगा। चलते हैं next question. Tyloses are outgrowth which are coming out from the parenchyma cells of xylem vessel, uh, sieve tubes, xylem parenchyma, companion cells. So right answer is xylem vessel. Xylem vessel से हमारे एक आउटग्रोथ जो निकलता है जिसको हम टाइलोसिस कहते हैं, और टाइलोसिस एक वेसिकल जैसा स्ट्रक्चर होता है, इस तरह का वेसिकल जैसा स्ट्रक्चर होता है टाइलोसिस जो निकलता है जाइलम वेसल से। चलते हैं उसके बाद next question, the operon model of prokaryotic gene regulation was proposed by. ये भी काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है। Barbara McClintock and Paul Berg, Oswald Avery and Colin MacLeod, Francois Jacob and Jacques Monod, Gregor Mendel and Rosalind Franklin. So right answer is Jacob and Monod. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Chromatin contains D N A and some basic protein called. Chromatin जो बना होता है डी एन ए और एक बेसिक प्रोटीन से, उस बेसिक प्रोटीन का नाम क्या है? Centromere, histone, kinetochore, satellite. Histone is the other name of that basic protein. चलते हैं next question. Specialized parenchymatous cells which are closely associated with sieve tube element is called. Sieve tube element के साथ एक पैरेन्काइमेटस सेल बहुत ही मतलब क्लोजली एसोसिएट होता है, उसका नाम क्या है? Phloem fibre, phloem parenchyma, companion cell, bast fibre. So right answer is companion cell. Companion cell कहा जाता है। देखिए डायग्राम में बता रहा हूँ, ये एक मान लीजिए सीव ट्यूब है, उसके पास ही इस तरह का एक न्यूक्लियस होगा उसमें, इसको हम कहते हैं कंपेनियन सेल। कंपनी कंपनी रहना यानी कि एक साथ रहना, तो इसीलिए उसका नाम पड़ गया है कंपेनियन सेल। चलते हैं next question.
पूछा है cyclosis is the flow of cytoplasm inside the cell driven by forces from the, जो साइक्लोसिस होता है ना सेल में, साइक्लो साइक्लोसिस यानी जो साइटोप्लाज्म मूव करता है, साइक्लोसिस मूवमेंट करता है, उसे वो कौन करता है, मतलब उस कौन सा फोर्स उसको ड्राइव करता है? साइटोस्केलेटन, प्लाज्मा में, राइबोसोम, सेल वाल। ये भी डायरेक्ट आंसर है। साइटोस्केलेटन होते हैं जो कि मतलब वो साइटोस्केलेटन मूव माइक्रोट्यूबुल से जो बने रहते हैं वो मूव करने से साइक्लोसिस होता है साइटोप्लाज्म में यानी कि सेल में। Lichens are used as an indicator to detect the presence of, lichens किस पर्पस के लिए यूज किया जाता है? तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड के लिए, फिर सल्फर डाइऑक्साइड के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, या फिर carbon monoxide. Right answer is sulphur dioxide. Sulphur dioxide pollution को बहुत बहुत ही सेंसिटिव होता है लाइकेन। मैं बता दूं लाइकेन मतलब पॉल्यूशन के लिए बहुत ही सेंसिटिव होता है। जहाँ पे ज़्यादा पॉल्यूशन होगा वहाँ पे वो नहीं मिलते, मैं रिपीट कर रहा हूँ, वो नहीं मिलते। तो वो डिटेक्ट करता है जहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड पॉल्यूशन ज़्यादा होगा वहाँ पे आपको एक भी लाइकेन देखने को नहीं मिलते हैं। ये हाईली सेंसिटिव होते हैं, इसलिए इनको बायो इंडिकेटर या फिर पॉल्यूशन इंडिकेटर की तरह यूज किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूछा है which of the following is an example of man made ecosystem. इनमें से मैन मेड इकोसिस्टम कौन है? Pond, aquarium, forest, lake. So इनमें से मैन मेड इकोसिस्टम कौन है? एक्वेरियम होगा हमारा आंसर। एक्वेरियम हो गया, क्रॉप फील्ड हो गया, एग्रीकल्चरल फील्ड हो गया, नर्सरी हो गया, गार्डन वगैरह हो गया, ये सब के सब हमारा क्या है, मैन मेड इकोसिस्टम के अंडर में आते हैं। सिटी हो गया, विलेज हो गया, ये सब के सब मैन मेड इकोसिस्टम में आते हैं, मतलब ह्यूमन के द्वारा बनाया गया इकोसिस्टम। हालांकि ये इकोसिस्टम कंप्लीट नहीं होता, ये इनकम्प्लीट होता है, क्योंकि हमें रेगुलरली उसमें फ्लो ऑफ हमारा कुछ आउटपुट इनपुट देना पड़ता है, इसी वजह से इन इनकम्प्लीट कहा जाता है ये मैन मेड इकोसिस्टम का। ये पॉइंट याद रखिएगा। उसके बाद बोला है Gottlieb Haberlandt is known as the father of, Gottlieb Haberlandt father of किसके हैं? Genetic engineering, plant tissue culture, genetics, microbiology. इसका डायरेक्ट आंसर है प्लांट टिश्यू कल्चर। चलते हैं next question. Read the following statement and choose the correct option. Correct option इनमें से कौन सा है? The direction of movement of organic solutes in phloem is bidirectional, ये सही है, बाई डायरेक्शनल भी हो सकता है, मल्टी डायरेक्शनल भी हो सकता है। The direction of movement of substances in xylem is always unidirectional, ये भी सही है। जाइलम में जो फ्लो होगा, जैसे कि वाटर और मिनरल जाइलम में फ्लो होते हैं, लेकिन वो यूनिडायरेक्शनल यानी सॉइल से प्लांट की ओर मूव करते हैं एंड अपवर्ड मूव करते हैं, एसेंट ऑफ सैप मूव करते हैं। और लेकिन फ्लोएम जो फ्लोएम में जो मूवमेंट होता है, जो कि सॉल्यूट का मूवमेंट होता है, फूड का ट्रांसलोकेट होता है, वो होता है मल्टी डायरेक्शनल या फिर बाई डायरेक्शनल, जो लीफ से डिफरेंट डिफरेंट पार्ट को, रूट को भी जा सकता है या फिर अप स्टेम को जा सकता है, बर्ड को जा सकता है, फ्रूट को जा सकता है, किसी भी ओर में जा सकता है। So both points are true. देखते हैं कौन सा ऑप्शन है। So B, option B is right, one and two are true. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं थोड़ा इसको हटा दे रहा हूँ। Moses in nineteen fifty six first discovered synaptonemal complex.
Mosses में in mosses in nineteen fifty six first discovered synaptonemal complex a feature of which stage of cell division. Cell division का कौन सा स्टेज मोसेस में पहले डिस्कवर किया गया था सिनाप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स को। सो, ये सिनाप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहाँ बनते हैं हमें बहुत इजीली मालूम है, ये मियोसिस में बनते हैं, लेकिन मियोसिस का कौन सा स्टेज में, माइटोटिक तो नहीं होगा, माइटोटिक प्रोफेज एनाफेज दोनों नहीं होंगे। सी और डी में देखते हैं mitotic prophase, meiotic anaphase. So meiotic prophase, meiotic anaphase. So right answer is meiotic prophase में हमें देखने को मिलता है। So meiotic prophase is the right answer. मैं बता दूं कौन से एग्जैक्टली स्टेज में देखने को मिलते हैं, मियोटिक प्रोफेज के हमारे जाइगोटिन स्टेज में देखने को मिलते हैं। याद रखें जाइगोटिन यानी पेयरिंग या फिर बाइवैलेंट फॉर्मेशन, जहाँ पे क्रोमोसोम दोनों साथ में आ जाते हैं ताकि उनके बीच में क्रॉसिंग ओवर हो पाए पैकेटिन स्टेज में। सो I hope इसका क्लियर होगा। चलते हैं next question. Which of the following is a free living nitrogen fixing anaerobic bacteria. ध्यान दीजिएगा फ्री लिविंग होना है और एनएरोबिक बैक्टीरिया होना है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाला। राइजोबियम सिम्बायोटिक सिम्बायोटिक बैक्टीरिया होता है, लेकिन ये फ्री लिविंग नहीं होता, सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होता है। बेजर्निकिया ये हमारा फ्री लिविंग होता है, लेकिन ये हमारा एरोबिक बैक्टीरिया होता है। आजोटोबैक्टर ये भी फ्री लिविंग होता है, लेकिन ये हमारा आम, क्या है, आजोटोबैक्टर हमारा हमारा एरोबिक बैक्टीरिया होता है, लेकिन रोडोस्पिरिलम फ्री लिविंग है, उसके साथ साथ एनएरोबिक है। Right answer is option D. So next देखते हैं, triticale is a new crop which is produced by cross between. Triticale एक नया क्रॉप प्लांट ब्रीडिंग के द्वारा बनाया गया, वो कैसे बनाया है, किस किस प्लांट को जोड़ के बनाया गया है? Wheat and rye, wheat and mustard, wheat and rice, wheat and raphanus. So right answer is wheat and rye. मैं बता दूं कैसे, व्हीट का पूरा नाम क्या है हमें मालूम है, ट्रिटिकम, ट्रिटिकम एस्टिवम बोला जाता है, एस्टिवम। और जो राई का पूरा नाम है वो है सिकेल, सिकेल सीरियल। सो दोनों को मिला के बन गया हमारा ट्रिटिकेल। याद रखिएगा ट्रिटिकेल कैसे बना, ट्रिटिकम एस्टिवम यानी कि व्हीट, सिकेल सीरियल यानी राई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूछा है the common name of Chlorophyceae. Chlorophyceae का पूरा कॉमन नेम क्या है? ये तो बहुत इजी सा क्वेश्चन है। क्लोरोफाइसी यानी green algae, brown algae, red algae, black algae, green algae. So right answer is green algae. Brown algae को कहते हैं हमारा फियोफाइसी, रेड एल्गी को कहते हैं रोडोफाइसी। चलते हैं next question. Certain amino acids are identified by more than one codon, this phenomenon is called. देखिए कुछ अमीनो एसिड ऐसे हैं जो कि बहुत सारे मतलब एक से ज्यादा कोडन ले लेते हैं, उसको क्या कहते हैं? यूनिवर्सलिटी, डिजेनरेसी, कॉमालेस, नॉन ऑफ। ये तो पूरा राइट आंसर है डिजेनरेसी, यानी कि ये जेनेटिक कोड का डिजेनरेसी ही तो है कि जहां पर इकसठ कोडन, हमारे पास इकसठ कोडन है चौंसठ में से जो कि अमीनो एसिड कोड करते हैं अमीनो एसिड के लिए, लेकिन हमारे पास अमीनो एसिड कितने हैं, बीस है अमीनो एसिड।
बीस एमिनो एसिड के लिए हमारे पास इकसठ है। तो इसका मतलब कोई कोई एक एमिनो एसिड दो से ज़्यादा ले रहे हैं, एक से ज़्यादा कोडन ले ले रहे हैं, तो इसीलिए कोई कोई तीन ले रहा है, कोई चार ले रहा है, कोई छः भी ले रहा है। तो इस हिसाब से इसको कहते हैं जेनेटिक कोड का डिजेनरेसी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूछा stress hormone in plant is. Stress hormone in plant कौन है? I A indole acetic acid, A B abscisic acid, ethylene, cytokinin. हमें मालूम है ए बी ए को कहा जाता है हमारा स्ट्रेस हार्मोन। क्यों? क्योंकि ड्रॉट कंडीशन में ये स्टोमाटा को क्लोज कर देता है। इसको एंटी ट्रांसपेरेंट भी कहते हैं क्योंकि ट्रांसपिरेशन को स्टॉप करने के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल है A B A hormone, abscisic acid, इसीलिए इसको स्ट्रेस हार्मोन कहा जाता है। स्ट्रेस कंडीशन यानी ड्रॉट वगैरह, कोल्ड वगैरह, एक्सट्रीम कोल्ड वगैरह के टाइम में ये क्या करता है, स्टोमाटा को क्लोज कर देता है। इस वजह से ट्रांसपिरेशन नहीं हो पाता और पानी कंजर्व होकर प्लांट में ही रह जाता है। उसके बाद देखते हैं next question, which of the following is an example of short day plant. Short day plant इनमें से कौन सा वाला एग्जांपल है? रेडिश लॉन्ग डे प्लांट है, ऑनियन लॉन्ग डे प्लांट है, स्पिनच लॉन्ग डे प्लांट है, tomato D N P day neutral plant है। सो इसका तो राइट आंसर कोई भी नहीं है, नॉन ऑफ these होना चाहिए। देखें ऑनियन या फिर नॉन ऑफ these, यानी कि ऑनियन भी दिया है, ऑनियन एक शॉर्ट डे प्लांट नहीं है, ऑनियन एक लॉन्ग डे प्लांट है, लेकिन अभी अभी कुछ कुछ बुक में ऑनियन को शॉर्ट डे प्लांट कहा जा रहा है, लेकिन मुझे मेरे हिसाब से ये नॉन ऑफ these होगा। अगर आपका इसका आ, कोई बेहतर आंसर है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूछा है there are plants for which flowering is either quantitatively or qualitatively dependent on exposure to low temperature. याद रखिएगा लो टेम्परेचर में फ्लावरिंग डिपेंड कर रहा है। This phenomenon is termed low temperature flowering depend कर रहा है। Photosynthesis, vernalization, photoperiodism, transpiration. Right answer is vernalization. Vernalization यानी कि low temperature treatment to induce flowering in plants. Which of the following is an example of non renewable resources? Water renewable हो सकता है, natural gas non renewable resource एक बार खत्म हो गया तो हो गया। सनलाइट तो नॉन रिन्यूएबल है, रिन्यूएबल रिसोर्स है, या फिर हम कह सकते हैं ये एक तरह का क्या है, इनएग्जिस्टेबल इनएग्जिस्टेबल रिसोर्स है। विंड भी उसी तरह इनएग्जिस्टेबल या फिर नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है। राइट आंसर है नेचुरल गैस, यानी कि जिसको रिन्यू नहीं किया जा सकता। तो नेचुरल गैस एक तरह से एक बार खत्म हो गया अर्थ से तो गए, खत्म हो गए, लेकिन सनलाइट नहीं खत्म होगा, विंड खत्म नहीं होगा, वाटर खत्म नहीं होगा। अगर खत्म भी हो जाता है वाटर, उसको हम बना सकते हैं, विंड को तो हम आर्टिफिशियल बना सकते हैं, पंखा चलाइए विंड आ गया। तो इसी तरह से हम रिन्यूएबल कौन सा है, नॉन रिन्यूएबल कौन सा है पूछ रहा था। चलते हैं next question, which of the following is an example of biotic component. इनमें से कौन सा वाला बायोटिक कंपोनेंट है? Sunlight, bacteria, air, soil. Biotic यानी जिसके पास लिविंग हो, बैक्टीरिया लिविंग होता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर है बैक्टीरिया। चलते हैं next question, in aquatic plant large air cavities are present in parenchyma to give buoyancy to the plants to help them float. Such a parenchyma type is. Parenchyma का कुछ सेल ऐसे होते हैं जिनमें बहुत सारे एयर कैविटीज पाए जाते हैं जो कि एक्वाटिक प्लांट को हाँ मतलब फ्लोट करने के लिए मदद करते हैं। तो उस पैरेन्काइमा, मॉडिफाइड पैरेन्काइमा को क्या कहते हैं? Chlorenchyma, aerenchyma, sclerenchyma, collenchyma. So right answer is aerenchyma. Aeren यानी कि एयर, क्लोरेनकाइमा यानी जो पैरेन्काइमा क्लोरोफिल पोजेस करता हो, वो फोटोसिंथेसिस करने के लिए एलिजिबल हो, उसे हम क्लोरेनकाइमा कहते हैं। एरेनकाइमा जो जिसके पास एयर कैविटी, जिस पैरेन्काइमा के पास एयर कैविटी जो हो उसे एरेनकाइमा कहते हैं, ताकि वो हल्का बना सके प्लांट को। स्क्लेरेनकाइमा काफी मजबूत नॉन लिविंग डेड सेल होता है और ये हमारा मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। कोलेनकाइमा लिविंग लेकिन मैकेनिकल सपोर्ट देता है, याद रखिएगा। चलते हैं next question. Histogen theory reveals three layer, dermatogen, periblem and plerome. ये प्लीरोमा लिखा है, प्लीरोम होगा। Derive from separate initials of the apical meristem, proposed by, किसने प्रपोज किया था हिस्टोजन थ्योरी? जोना जोहान से Johannes von Hanstein, Johann Aaron Schimmer, Carl Nageli, Gottlieb Haberlandt. Right answer is Hanstein. याद रखिए हैंस्टेन ने हमारा क्या दिए थे? हिस्टोजन थ्योरी। नागेली ने apical meristem theory, apical cell theory दिए थे। और जो स्किमिट थे वो थे हमारे, वो दिए थे हमारे ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी दिए थे। चलते हैं उसके बाद, which of the following phloem component at maturity possess peripheral cytoplasm and large vacuole but lack a nucleus. ध्यान दीजिएगा कौन सा ऐसा फ्लोएम फ्लोएम का एक सेल है या फिर एक कंपोनेंट है जो कि मैच्योरिटी के टाइम में न्यूक्लियस को लैक करता है, लेकिन पहले होता है। Phloem fibre, sieve element, bast fibre, phloem parenchyma. इसका तो डायरेक्ट आंसर है सीव एलिमेंट होगा इसका आंसर। सीव एलिमेंट के पास न्यूक्लियस नहीं होता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Phylogeny is commonly represented in which form. Phylogeny यानी कि जो इवोल्यूशनरी जो इवोल्यूशनरी लीनिएजेस होता है उसको आ, कौन रिप्रेजेंट करता है? फ्लोरल फार्मूला ये तो गलत है, एक कोडन ये भी गलत है, क्लाडोग्राम ये सही है, प्यूनेट स्क्वायर, प्यूनेट स्क्वायर तो जेनेटिक का हो गया। सो क्लाडोग्राम, क्लाडोग्राम यानी इस तरह का कोई एक ट्री होगा इस तरह का जो रिप्रेजेंट करता होगा ओरिजिन, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज। तो ये इसका आंसर है क्लाडोग्राम। चलते हैं next, a gene that mask the phenotypic effect of another gene is called an. एक जीन जो कि phenotypic effect of another gene को क्या करता है, मास्क कर देता है, मतलब छिपा देता है, दबा देता है, तो उसको क्या कहते हैं? कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर नहीं, एपिस्टैटिक जीन ये होगा राइट आंसर। हाइपरस्टैटिक जीन और सप्लीमेंट्री फैक्टर नहीं, एपिस्टैटिक जीन यानी masking of another gene effect. चलते हैं next question. Asexual reproduction in liverwort takes place by fragmentation of thalli or by the formation of specialized structure called prothallus, gemmae, rhizome, protonema. So asexual reproduction जो liverwort में होता है वो fragmentation से भी होता है और इसके अलावा गेमी से भी होता है, याद रखिएगा। गेमी जो गेमा कप हमारा मार्केंसिया में बनते हैं, मार्केंसिया के अंदर जो गेमा कप होता है, गेमा कप के अंदर हमारा गेमी प्रोड्यूस होता है। इस तरह का एक गेमा कप होता है, गेमा कप, उसके अंदर में हमें इस तरह का हमें क्या देखने को मिलता है, गेमा देखने को मिलते हैं। चलते हैं next question. Plants follow different pathways in response to environment और phases of life to form different kind of structure. This ability is called differentiation, apical dominance, plasticity, difference. So right answer is plasticity. चलते हैं next question.
A unit formed by the attachment of a base to first position of sugar is known as. Base को फर्स्ट पोजीशन के साथ, शुगर के फर्स्ट पोजीशन के साथ अटैचमेंट को क्या कहते हैं? Nucleotide, nucleoli, chromatin, nucleoside. Right answer है न्यूक्लियोसाइड। याद रखिएगा, एक बेस जब शुगर के साथ जुड़ता है तो न्यूक्लियोसाइड बनाता है। जब एक फॉस्फेट उन्हीं दोनों के साथ उन्हीं दोनों के साथ जुड़ जाता है, उन्हीं दोनों के साथ यानी कि phosphate plus base plus sugar हो जाता है, तो ये बनाता है न्यूक्लियोटाइड। याद रखिएगा, न्यूक्लियोसाइड यानी बेस प्लस शुगर और न्यूक्लियोटाइड यानी phosphate group plus base plus sugar. चलते हैं next, Puccinia graminis belongs to which division, जो कि हमारा black stem rust of wheat करता है, जानते हैं, तो ये किस डिवीजन को बिलोंग करता है? पक्सिनियासी, पक्सिनियसी तो फैमिली ऑर्डर हो गया, Basidiomycota, right answer is Basidiomycota. Pucciniomycetes ये कुछ नहीं होता, बेसिडियोमाइकोटा है राइट आंसर। चलते हैं next question, Who among the following proved in nineteen forty-one that our genetic code, our genes govern the formation of enzyme? तो ये यानी कि ये बोल रहा है कि इनमें से कौन से साइंटिस्ट इन्वॉल्व थे one gene one enzyme concept देने के लिए? Hargobind Khorana, James Watson, George Beadle and Tatum, Alfred Hershey and Martha Chase, Max Knoll and Ernest Ruska. Sir right answer is Beadle and Tatum ने दिया था one gene one enzyme hypothesis. James Watson and next question, James Watson and Francis Crick constructed famous double stranded helical model of D N A based upon which scientist uh, finding. जो वाटसन एंड क्रिक ने अपना जो बहुत ही famous double helical model of D N A दिए थे, वो किसके आधार, किसके फोटोग्राफ के आधार के बेसिस पे दिए थे? जैकब एंड मोनोड के, एवेरी एंड मैक्लियोड के, हर्सी एंड चेज के, या फिर रोजालिंड फ्रैंकलिन या मॉरिस विल्किंस के। So right answer right answer is option D, Rosalind Franklin and Maurice Wilkins के। मैं बता दूं थोड़ा सा, रोजालिंड फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किंस अपना रिसर्च कर रहे थे डी एन ए के स्ट्रक्चर के ऊपर, तो उन्होंने पहले एक्सरे डिफ्रैक्शन स्टडीज करके कुछ इस तरह का एक्स लाइक पैटर्न, इस तरह का क्रॉस लाइक पैटर्न का डी एन ए का स्ट्रक्चर बनाया था। बस कुछ नहीं, सिर्फ वाटसन एंड क्रिक उसी स्ट्रक्चर को देख के, x ray diffraction studies Rosalind Franklin और मॉरिस विल्किंस को देख के उन्होंने अपना double helical model of structure of D N A को दे दिया था। इसके लिए उनको नाइनटीन सिक्सटी टू में नोबेल प्राइज भी मिला था। किसको? वाटसन एंड क्रिक को। लेकिन उसके पहले ही रोजालिंड फ्रैंकलिन का डेथ हो चुका था। चलते हैं next question. T E M depicted in this schematic is used for prediction of the future status of ecosystem and the fluxes of carbon dioxide between the atmosphere and the land. T E M acronym stands for, T E M का फुल फॉर्म क्या है? देखिए इतना सारा क्वेश्चन पूछ रहा है, लेकिन क्वेश्चन क्या है, T E M का फुल फॉर्म क्या है? Terrestrial evolution model, terrestrial ecosystem model, terrestrial ecosystem management, terrestrial environmental environment management. So right right answer is option B, terrestrial ecosystem terrestrial ecosystem model.
चलते हैं next question. Terrestrial plant take up huge amount of water daily but most of the most of its most of it is lost to the air through evaporation from the leaves, that is, जो प्लांट इतना ज़्यादा पानी लेता है मिट्टी से और उसको मतलब इवापोरेट कर दे रहा है लीफ के थ्रू से, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Transpiration, diffusion, osmosis. Right answer is transpiration. Transpiration is the loss of water from the aerial part of the plant, इसको ट्रांसपिरेशन कहते हैं। चलते हैं next question. What is the source of heat resistant enzyme Taq polymerase in P C R? Taq polymerase कहाँ से आता है? पीसीआर में जो यूज किया जाने वाला एंजाइम, यानी कि टैक पॉलीमरेज कोई दूसरा नाम नहीं, आप कंफ्यूज मत होना, ये टैक पॉलीमरेज कौन है? ये डीएनए पॉलीमरेज ही है, डीएनए पॉलीमरेज ही, उसका नाम टैक पॉलीमरेज बहुत इंटरेस्टिंगली दिया है गया है, क्योंकि ये जो निकलता है ये निकलता है बैक्टीरिया से, और उस बैक्टीरिया का नाम है थर्मस थर्मस एक्वाटिकस, एक्वाटिकस कहा जाता है, एक्वाटिकस। इसीलिए इस इसमें से इस बैक्टीरिया से जो डीएनए पॉलीमरेज निकाला जाता है इसको टैक बोला जाता है, टी और ए ए क्यू, टैक पॉलीमरेज याद रखिएगा, इसीलिए इसका नाम टैक पॉलीमरेज दिया गया है। चलते हैं next question. What is the female sex organ of Polysiphonia? Polysiphonia का फीमेल सेक्स ऑर्गन को क्या कहते हैं? ट्राइकोब्लास्ट नहीं, carpogonia, spermatangia, antheridia. Right answer is carpogonia, याद रखिएगा। उसके बाद चलते हैं next question. The main plant body of bryophyte is haploid, it produces gametes, hence it is called as hence it is called as hydrophytes, gametophyte, xerophyte, halophyte. ये तो बहुत ही आसान सा है, जो गैमेट प्रोड्यूस करता है उसे गैमेटोफाइट कहते हैं। So right answer is gametophyte. चलते हैं next question. In lichen phycobiont is related to which part of the plant kingdom? Phycobiont lichen हमें मालूम है लाइकेन किस किस से बना है, फाइकोबायंट और माइकोबायंट। फाइकोबायंट होता है आल्गी, माइकोबायंट होता है fungi. So option algae, fungi, bryophyte, pteridophyte. Right answer is algae. चलते हैं next question. Those plants which are restricted to only to Arctic or Alpine region and thunder region में above four eighty uh, four, uh, forty-eight hundred meters in tropics and th above thirty-six hundred meters in the temperate uh, zones of the world known as Hekistotherm, Megatherm, Microtherm, Mesotherm. ये B C D ये तीनों तो नहीं हो सकते, इसका आंसर है हेक्रिस्टोथर्म। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, disease caused by the contamination of drinking water with high concentration of nitrate. Nitrate अगर हो तो उसे वो तो वाटर पोल्यूशन करता है, लेकिन वो कौन सा डिजीज करता है? Scurvy, Minamata, itai itai, blue baby syndrome. So right answer है ब्लू बेबी सिंड्रोम, याद रखिएगा। मिनामेटा स्कर्वी तो विटामिन के वजह से, विटामिन के डेफिशिएंसी की वजह से होता है। मिनामेटा डिजीज हमारा मर्क्यूरी की वजह से होता है, जो कि मिनामेटा जापान में हुआ था। इटा इटा डिजीज हमारा कैडमियम के वजह से होता है। मैं थोड़ा सा इसको लिख देता हूँ, मर्क्यूरी होता है हमारा एच जी से, मैं क्या लिख रहा हूँ एच जी से, और हमारा इटा इटा होता है कैडमियम सी डी से, और ब्लू बेबी होता है नाइट्रेट से, एन ओ थ्री माइनस से होता है। और स्कर्वी तो विटामिन के डेफिशिएंसी से होता है, विटामिन के डेफिशिएंसी से होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
पूछा है which organism behave as denitrifying bacteria. Denitrifying bacteria इनमें से कौन है? Azotobacter, Nitrosomonas, Pseudomonas, Nitrococcus. Right answer is Pseudomonas. इसके अलावा थायोबैसिलस भी है डीनाइट्रिफिकेशन करने के लिए। डीनाइट्रिफिकेशन यानी जिस फॉर्म में भी नाइट्रोजन हो, नाइट्रेट के फॉर्म में, नाइट्राइट के फॉर्म में, अमोनिया के फॉर्म में, अमोनियम के फॉर्म में, उसको वो क्या करेगा, तोड़ मरोड़ कर नाइट्रोजन, मोलिकुलर नाइट्रोजन यानी कि एन टू बनाएगा और हमारा एयर में छोड़ देगा। एयर में हमें मालूम है ना, एयर किस एयर में नाइट्रोजन किस फॉर्म में है, नाइट्रोजन मोलिकुलर नाइट्रोजन के फॉर्म में है। और ये बहुत ही स्टेबल होता है, इनको तोड़ना मतलब लगभग बहुत मुश्किल होता है। मैं बता दूं, इनको अगर इंडस्ट्रियली तोड़ा जाए ना, लगभग दो सौ एटमॉस्फेरिक प्रेशर चाहिए, ए टी एम चाहिए और दो सौ डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर चाहिए, तब जाके ये दो नाइट्रोजन को आप अलग करके कोई दूसरा कंपाउंड बना सकते हो। लेकिन बैक्टीरिया देखिए, माइक्रोब्स कितने ईजिली कर लेते हैं। तो मतलब ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में ही आते हैं, नाइट्रोजन साइकिल के अंडर में आते हैं। चलते हैं next question. The algorithm developed for phylogenetics are also used in software development in other fields is. Uh, जो एल्गोरिथम डेवलप किया गया फाइलोजेनेटिक्स में उसको और भी कई ज़्यादा different different field of science में यूज किया जा सकता है। वो क्या है? Computing and bioinformatics, classification, conservation, forensics. So right answer is A, computing and bioinformatics में आजकल ज़्यादा यूज होता है। बायोइन्फॉर्मेटिक्स एक इवोल्यूशनरी रिवोल्यूशनरी टॉपिक है अब अभी के दिन में। International Code of Nomenclature of Algae, Fungi and Plants, Shenzhen Code adopted by by the which uh, International Botanical Congress, uh, Shenzhen, China, July two thousand seventeen, seventeenth, eighteenth, nineteenth, uh, sixteenth. इसका आंसर है नाइनटीन्थ। चलता है next, adventive embryo. Adventive embryos develop from which part of the ovule? Ovule के कौन से पार्ट में पार्ट से एडवेंटिव एम्ब्रियो डेवलप करता है? एंडोस्पर्म, एंटीपोडल सेल, न्यूसेलस, सिनर्जिड। देखिए पूछा है क्वेश्चन ओव्यूल का, लेकिन ऑप्शन में देखिए एंडोस्पर्म, ये तो मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद फॉर्मेशन होता है तो ये नहीं होगा। एंटीपोडल सेल और सिनर्जिड, देखिए ये सब के सब एंटीपोडल सेल और सिनर्जिड ये तो एम्ब्रियो का पार्ट हो गया। सिर्फ और सिर्फ एक ही पार्ट है जो ओव्यूल का पार्ट है जो कि एडवेंटिव एम्ब्रियो फॉर्मेशन करता है, वो है nucellus. So answer is nucellus. चलते हैं next question. A process that occurs when water moves out of the cell and the cell membrane shrinks away from the cell wall. मतलब एक प्रोसेस होता है जब सेल से पानी निकल आता है, पानी सेल से निकल आता है और सेल मेम्ब्रेन क्या करता है ना, अपने सेल वॉल से छोड़ देता है। ये रहा, मान लीजिए ये एक सेल है और इसके अंदर वाला ये रहा मान लीजिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सो इस प्रोसेस से अगर वाटर निकल आए, वाटर पानी निकल आए बाहर की ओर, और ये क्या करता है ना, स्क्वीज हो जाता है। यानी कि अभी ये रहा सेल वॉल, रेड वाला सेल वॉल है, और ये स्क्वीज होके सेल यहाँ आ गया। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को कहते हैं हम प्लाज्मोलाइसिस। चलते हैं next.
Which type of spore produce by Riccia? Riccia में कौन से कितने प्रकार के मतलब कौन से स्पोर प्रोड्यूस है? A set of two spore नहीं, a set of eight spore नहीं, a set of six spore नहीं, a set of four spore, ये होगा इसका आंसर। हमें मालूम है स्पोर टेट्राड बनता है, इस तरह से, इस तरह से बनते हैं, टेट्राड कहा जाता है। पीछे एक सेल है, आप कंफ्यूज मत होइएगा कि तीन सेल बनाया गया है, एक्चुअली में ये तीन सामने है और एक पीछे है, इसलिए इसको स्पोर टेट्राड कहा जाता है, जो कि रिक्सिया में पाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The Bhopal gas tragedy was an accident incident occurred in five seven December uh, nineteen eighty-one, two three December nineteen eighty-four, four five December nineteen eighty-five, seven nine December nineteen eighty-three. Right answer is two three December nineteen eighty-four. मैं थोड़ा सा एग्जैक्ट आपको डेट बता दूं, वो है third December, third December nineteen eighty four, याद रखिएगा। और एक है चेरनोबाइल इंसिडेंट, चेरनोबाइल जो कि हमारा यूक्रेन, यू एस एस आर, रसिया में हुआ था, वो होगा हमारा क्या नाइनटीन एटी सिक्स में हुआ था, याद रखिएगा। हालांकि डेट ज़्यादातर नहीं पूछा जाता, लेकिन भोपाल गैस ट्रेजेडी बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए इसको मैंने बता दिया, एग्जैक्ट डेट ये है। उसके बाद चलते हैं next, the term Magnoliales is used for which group of plant. Magnoliales को किस ग्रुप ऑफ प्लांट के लिए यूज किया जाता है? ब्रायोफाइट्स तो नहीं, मैग्नोलियल्स यानी ये हायर प्लांट है, एंजियोस्पर्मिक प्लांट के लिए यूज किया जाता है। तो टेरिडोफाइट तो हो गया अलग सा, थैलोफाइट तो आल्गी वगैरह हो गए, तो angiosperm is the right answer. Angiosperm के लिए मैग्नोलियल्स यूज किया जाता है, यानी कि ये एक ऑर्डर है, मैग्नोलियल्स एक ऑर्डर है। Which of the algal genus have capsule? इनमें से कौन सा अल्गल जीनस है जिस जो कि कैप्सूल पोजेस करता है? पोलिसाइफोनिया तो नहीं है, ओइडोगोनियम, ओइडोगोनियम में हमें कैप्सूल देखने को मिलता है, स्पाइरोगैरा नहीं है, एक्टोकार्पस नहीं है। So right answer is Oedogonium. याद रखिए ओइडोगोनियम का सिर्फ एक लौता ओइडोगोनियम है पूरे आल्गी में जिसके पास कैप्सूल है, और ये इसका डिस्टिंग्विश कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, याद रखिएगा। Which of the following are also called amphibians of the plant kingdom? इनमें से किसको amphibian of the plant kingdom कहा जाता है? Thallophyte, gymnosperm, bryophyte. Right answer is bryophyte. क्यों यहाँ कहा जाता है amphibians of the plant kingdom? Because they need water for fertilization, याद रखिएगा, they need water for fertilization. तो हमें मालूम है जो पानी फिशेस के बाद जो पहला ग्रुप आए थे, मतलब बोथ लैंड और पानी में दोनों में वाटर में लिव कर पाते थे, उनको एम्फीबियंस कहा जाता था। इसी तरह तो प्लांट में भी आल्गी के बाद, एक्वाटिक स्पीसीज के बाद जो टेरेस्ट्रियल मतलब सेमी टेरेस्ट्रियल स्पीसीज आए थे जो कि पानी और वाटर के दोनों के ऊपर डिपेंडेंट थे, वो amphibians of the plant kingdom bryophyte ही थे। चलते हैं next question, which of the following pair of biotic and abiotic component in ecosystem respectively? Biotic यानी लिविंग, नॉन लिविंग कौन सा कंपोनेंट है? एयर और टेम्परेचर, Decomposers and soil, weed and tree, plant and animal. So इसका आंसर है decomposers and decomposers and soil. Decomposer living है, सॉइल नॉन लिविंग है। बाकी देखिए एयर एंड टेम्परेचर दोनों के दोनों नॉन लिविंग मतलब अबायोटिक है, वीड एंड ट्री दोनों के दोनों लिविंग यानी बायोटिक है, प्लांट एंड एनिमल दोनों के दोनों लिविंग यानी बायोटिक है, डिकम्पोजर एंड सॉइल है बायोटिक एंड अबायोटिक कंपोनेंट। उसके बाद pneumoconiosis is a lung disease which is caused by. Pneumoconiosis कौन कॉज करता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी C F C, nitric oxide, water, dust. इसका राइट आंसर है डस्ट से न्यूमोकोनियोसिस एक लॉन्ग डिजीज होता है। चलते हैं next question. Who coined the term phylogeny? Phylogeny term किसने दिया था? Robert Hooke, Louis Pasteur, Ernst Haeckel, Carl Linnaeus. Right answer is Ernst Haeckel. उसके बाद which of the following sequence of double standard D N A is known as palindrome? Palindrome इनमें से कौन सा है? ए बी सी डी। देख लेते हैं, पहला ऑप्शन देख लेते हैं, G G A T C G A T C C. देख लेते हैं इसका complementary C C T A G C T A G G. तो जी जी ये जी जी, ए टी ये ए टी, सी जी ये सी जी, ए टी ये ए टी, सी सी। अरे वाह, ये तो हमारे पहले ऑप्शन में ही मिल गया। सो राइट आंसर is पहला ऑप्शन। बाकी सब देख सकते हैं। देखिए बी ऑप्शन में जी जी लास्ट में जी जी, यानी इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री आएगा पहले सी सी लास्ट में सी सी, तो ये तो नहीं होगा। देखिए फर्स्ट और लास्ट को ही देख के आप यहाँ से मालूम कर सकते हैं, ये एक ट्रिक है। सी में देखिए सी सी लास्ट में सी सी, यानी कि इसका अगर कॉम्प्लीमेंट्री बनेगा फर्स्ट में जी जी लास्ट में जी जी, ये भी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस नहीं होगा। और डी में देखिए ए जी लास्ट में जी टी, ये होगा ए सी होगा, जो कि फर्स्ट में ए जी टी और सी होगा, टी सी नहीं, ये भी नहीं हो सकता। और पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस अगर किसी को नहीं मालूम है मैं बता दूं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस यानी पैलिंड्रोम वर्ड पहले जान लीजिए, लेबल एक, देखिए मैं एक टर्म निकला हूँ लेबल, ये एक पैलिंड्रोमिक वर्ड है। मतलब आप लेफ्ट से राइट की ओर जाइए जैसा पढ़ोगे, राइट से लेफ्ट की ओर भी वही पढ़ोगे, उसको पैलिंड्रोमिक वर्ड कहा जाता है। उसी तरह हमारे डी एन ए में भी, भी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होते हैं जिसको रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस रिकॉग्नाइज करके कट करता है वहां पे। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक sequence G A A T T C. देखिए अगर मैं इसका कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस लिखूं, ये एक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बन जाएगा। जी का साथ सी बाइंड होगा, ए के साथ टी, ए के साथ टी, टी के साथ ए, टी के साथ ए और सी के साथ जी। देखिए आप इसको लेफ्ट से राइट पढ़िए या फिर राइट से लेफ्ट पढ़िए, आपको सीक्वेंस सेम ही मिलेगा, इसलिए इसको पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस कहा जाता है, जो कि आर ई रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस इसको रिकॉग्नाइज करके वहां पे कट करता है। चलते हैं next question. In which of the following plant seeds are coated and developed in an organ और ओवरी? पूछा है कि इनमें से ग्रुप में से कौन से में सीड कोटेड होता है या फिर ओवरी के अंदर में होता है। टेरिडोफाइट्स नहीं, सीड प्रोडक्शन तो सीड हैबिट दिखाता है। एंजियोस्पर्म में सीड प्रोड्यूस होता है, जिम्नोस्पर्म में सीड प्रोड्यूस होता है, ब्रायोफाइट में सीड नहीं होता। तो एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म में अंतर ही है, जिम्नोस्पर्म नेकेड सीडेड होता है, एंजियोस्पर्म कवर्ड होता है, सीड कवर्ड होता है ओवरी में। So right answer is Angiosperm. चलते हैं next, which of the following auxin has been isolated from plant, यानी कि नेचुरल ऑक्सिन कौन सा है? Two four D two four dichloro phenoxy acetic acid नहीं, ये एक सिंथेटिक ऑक्सिन है। नाफ्थालिन एसिटिक एसिड ये भी एक सिंथेटिक ऑक्सिन है। जिबरलिक एसिड तो ये तो जिबरलिन के ग्रुप में हो गया। I A indole acetic acid है हमारा राइट आंसर, ये है नेचुरल ऑक्सिन, प्लांट से निकाला जाता है। चलते हैं next question, forest, grassland and deserts, desert are some example. Forest, grassland and desert example किसके? Aquatic, terrestrial, river, pond. So answer is terrestrial ecosystem. बाकी तो सब एक्वाटिक इकोसिस्टम के अंडर में आएंगे। So right answer is terrestrial ecosystem. Golden rice produced by R D N A technology carries genes for synthesis of which vitamin? Golden rice जो आर डी एन ए technology की मदद से बनाया गया था to enhance the nutrition of which vitamin, कौन से विटामिन का न्यूट्रिशन बढ़ाने के लिए, कौन से विटामिन का बढ़ाने के लिए गोल्डन राइस बनाया गया था? Vitamin D, vitamin A, vitamin B, vitamin C. Right answer is vitamin A. Vitamin A जो कि बनता है हमारा दो, जब भी एक बीटा कैरोटीन टूटता है, मैं बता दूं यहाँ पे, एक बीटा कैरोटीन कैरोटीन जब भी टूटता है तब ये दो विटामिन ए बनाता है, प्रिकर्सर फॉर विटामिन ए दो बनाता है, ठीक है, टू, दो विटामिन ए। और ये बीटा बीटा कैरोटीन बनाने के लिए जो जीन को इस्तेमाल किया गया था वो जीन कहाँ से निकाला गया था? एक प्लांट है डैफोडिल, डैफोडिल बोल के नाम का, उस प्लांट के जीन से निकाला गया था जो कि रिस्पॉन्सिबल है बीटा कैरोटीन बनाने के लिए। और बीटा कैरोटीन क्या है? ये एक प्रिकर्सर है विटामिन ए बनाने के लिए। सो जब भी एक बीटा बीटा कैरोटीन टूटेगा वो दो विटामिन ए बनाएगा। और ये जीन कहाँ से आया है? डैफोडिल से, याद रखिएगा। So right answer is vitamin A. Next question, in bryophyte the female sex organ is flask shaped and produces a single egg called. जो ब्रायोफाइट में जो फ्लास्क शेप्ड का फीमेल सेक्स ऑर्गन है उसको क्या कहते हैं? हेटेरोथैलियम, एंथ्रीडियम, आर्किगोनियम, ऑटोगैमी। तो राइट आंसर है आर्किगोनियम। आर्किगोनियम किस तरह का होता है? इस तरह का फ्लास्क शेप्ड होता है, जहाँ पे ऊपर में कवर सेल, यहाँ पे नेक सेल्स देखने को मिलता है, ये रहा नेक कैनल सेल, ये रहा वेंटर कैनल सेल और ये रहा एग। हमें इस तरह से लेबलिंग किया जाता है। ये एग हो गया, ये वेंटर कैनल सेल हो गया, ये नेक कैनल सेल हो गया और ये नेक सेल हो गया और ये कवर सेल हो गया। याद रखिएगा ये ऊपर में जो है कवर सेल हो गया। सो, इसको हम पूरा क्या कहते हैं? आर्किगोनियम, आर्किगोनियम। चलते हैं next question. Saprolegniasis is a disease caused by Saprolegnia parasitica. It affects which of the following organisms? Snake, frog, fish, insect. तो right answer is fish. Fish में ये क्या करता है? साल्मोन डिजीज करता है, याद रखिएगा। साल्मोन डिजीज कौन करता है? Saprolegnia, salmon disease.
साल्मोन डिजीज करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फिश हो गया answer. Which of the following refers to the clearing of trees from a forest? Forest में अगर ट्री को क्लियर कर देंगे उस प्रोसेस को क्या कहेंगे? Global warming, deforestation, reforestation, water pollution. ये तो राइट आंसर है डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन यानी पेड़ को काटना। चलते हैं next. Oswald Avery, Colin MacLeod and Maclean McCarty. Avery MacLeod McCarty repeated which scientist experiment? Avery MacLeod McCarty ने आ, किस साइंटिस्ट का एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया था? Miller experiment, Hershey Chase experiment, Meselson Stahl experiment. Right answer is Griffith experiment. Griffith experiment को उन्होंने रिपीट किया था। और क्यों किया था? क्योंकि उस टाइम ग्रिफिथ जो एक्सपेरिमेंट दिए थे वो था हमारा ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल एक्सपेरिमेंट, और जो कि मतलब D N A as the genetic material को प्रूव करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन ग्रिफिथ का इंटेंशन था वैक्सीन बनाने के लिए, लेकिन वो एक्सीडेंटली डिस्कवर किए थे एक chemical substance turns the R two type into live S three type. ठीक है, तो उस एक्सपेरिमेंट को उन्होंने एवरी मैक्लियोड मैकार्टी ने और एक अच्छी तरह से कुछ एंजाइम्स को यूज करके किया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Polymerase chain reaction, P C R is a technique used to, P C R किस वजह से यूज होता है? Amplify small segment of D N A, D N A segment को एम्पलीफाई करने के लिए, insertion of genomic clone into a vector, genomic clone को एक वेक्टर में डालने के लिए, sequence of D N A, D N A sequencing करने के लिए, stitching of stitching small segment of D N A, छोटे छोटे सेगमेंट ऑफ डी एन ए को स्टिच करने के लिए। Sir right answer is amplify a segment of D N A, क्योंकि पीसीआर का काम है अगर सैंपल बहुत कम डीएनए हमारे पास है ना, वो क्या करेगा, बहुत सारा डीएनए बना देगा within very few minutes, within very few minutes वो बहुत सारा कॉपीज बना देगा, इसीलिए पीसीआर को यूज किया जाता है। Next question, water potential is denoted by the Greek symbol. Water potential को डिनोट कौन से ग्रीक सिंबल से किया जाता है? मैं ऑलरेडी ये क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूँ। इसका आंसर है फाई जीटा साई एप्सिलॉन। इसका आंसर है साई। साई यानी इस तरह का ट्राइडेंट या फिर त्रिशूल से याद रख सकते हैं, ये एक ग्रीक सिंबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। साई हो गया। उसके बाद next question, in which stage of pachytene crossing over takes place? Crossing over कौन से क्रॉसिंग ओवर पैकेटिन स्टेज जो होता है, पैकेटिन स्टेज में जो होता है वो कौन से क्रोमोसोमल स्टेज में होता है? एट फोर स्टैंडर्ड स्टेज में, एट टू स्टैंडर्ड स्टेज में, या फिर एट एट स्टैंडर्ड, या फिर at six standard. So right answer is four standard stage में। किस तरह से मैं बता रहा हूँ, ये एक मान लीजिए क्रोमोसोम है जो कि हमें फोर स्टैंडर्ड स्टेज में देखने को मिलता है, ये रहा, तो ये दोनों के बीच में क्रॉसिंग हो सकेगा, इसलिए इसको फोर स्टैंडर्ड स्टेज में देखने को मिलता है। आप कंफ्यूज मत होइएगा, एट स्टैंडर्ड ये सिर्फ एक क्रोमोसोम का बता रहा है, फोर स्टैंडर्ड होगा। उसके बाद which lichen is used as fodder for reindeer and cattle? Reindeer and cattle के लिए कौन सा वाला लाइकेन को यूज किया जाता है? Umbilicaria esculentus, Lecanora saxicola, Cladonia rangiferina, Aspilia Aspilia cal calcarea. So right answer is Clado Cladonia rangifera. Cladonia rangifera को यूज किया जाता है रेंडियर मोस का रेंडियर मॉस भी कहा जाता है इसको, क्योंकि रेंडियर इसको फूड की तरह खाते हैं, तो क्लाडोनिया रेंजीफेरा। चलते हैं next question. Nitrate present in the soil is also used reduced to nitrogen by the process of. Nitrate जो सॉइल में प्रेजेंट होता है उसको रिड्यूस किया जाता है। रिड्यूस यानी मैं बता दूं, नाइट्रेट होता है एन ओ थ्री माइनस, उसको रिड्यूस किया गया नाइट्रोजन एन टू, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Deamination, nitrification, denitrification, ammonification. Right answer is हमारा डीनाइट्रिफिकेशन। डीनाइट्रिफिकेशन मैं ऑलरेडी इसको बता चुका हूँ, यानी कि हम क्या करते हैं, नाइट्रेट नाइट्रोजन का जिस फॉर्म में अर्थ में प्रेजेंट हो, जैसे कि मिट्टी में हो गया वो एमोनिया के फॉर्म में हो, चाहे नाइट्रेट के फॉर्म में हो, चाहे नाइट्रेट के फॉर्म में हो, चाहे एमोनियम के फॉर्म में हो, डीनाइट्रिफिकेशन में स्यूडोमोनास और थायोबैसिलस क्या करते हैं, उसको तोड़ मरोड़ कर एन टू के फॉर्म में बदलते हैं, एन टू के फॉर्म में बदल के और उसको एटमोस्फियर में छोड़ देते हैं। डीनाइट्रिफिकेशन ये एक पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट है नाइट्रोजन साइकिल का। चलते हैं next question. Cloverleaf model of yeast alanine T R N A transfer R N A was proposed by, मतलब डायरेक्टली पूछा है क्लोवरलीफ मॉडल जो टीआरएनए का उसको किसने प्रपोज किया था? मार्था चेज ने, अल्फ्रेड हर्शी ने, फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने या रॉबर्ट विलियम होली ने? So right answer is option D, Holly ने प्रपोज किया था। उसके बाद चलते हैं next question. In this, a plant which uh, with a desired trait is crossed with a plant that does not have the desired trait but has several other trait, उसे क्या कहते हैं? मतलब एक क्रॉसिंग हो रहा है जहाँ पे डिजायर्ड ट्रेट वाला एक प्लांट है और वहीं दूसरी तरफ उस एक प्लांट है जिसके पास डिजायर्ड ट्रेट नहीं है लेकिन अदर इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, तो अदर सेवरल कैरेक्टर, उसको क्या कहते हैं? Mutation breeding, inbreeding, back crossing, hybrid breeding. So right answer is back crossing. Back crossing यानी दो पेरेंट होते हैं उनके बीच में क्रॉस हो गया, ये रहा एफ वन, एफ वन को किसी एक या दो पेरेंट के साथ क्रॉसिंग करने को हम क्या कहते हैं? Back crossing. चलते हैं next question. Each stomata consist of a pore surrounded by two kidney shaped or dumbbell shaped structure known as। ये रहा स्टोमाटा, उसको कवर करने वाले जो दो डम्बेल शेप या फिर किडनी शेप के स्ट्रक्चर होते हैं उनको क्या कहते हैं? Guard cell, companion cell, epidermal cell, subsidiary cell. उसको कहते हैं हम गार्ड सेल। गार्ड सेल अगर डाइकोट में हो तो वो किस तरह का होगा? किडनी शेप का होगा। अगर मोनोकोट में हो तो वो डम्बेल शेप का होगा, या याद रखिएगा मोनोकोट में वो होता है डम्बेल शेप, ये हो गया डम्बेल शेप मोनोकोट में, एम लिख देता हूँ, और किडनी शेप होता है डाइकॉट में, और कौन है वो? गार्ड सेल है। So right answer is guard cell. तो I hope ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड, तो हो गया इसका कंप्लीट। हंड्रेड क्वेश्चन हमने बहुत जल्दी इसको डिस्कस कर लिया। इसके अलावा हम ऑलरेडी वीडियो बना रहे हैं और अभी रेगुलरली अपलोड किया जा रहा है, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि मैं जिससे भी कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you. आज के लिए हमने इतना ही देखेंगे।